जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे bs sharma bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, शादी के कई वर्ष हो चुके हैं, दोनों दंपत्ति पति पत्नी की शारीरिक रिपोर्ट ठीक है, डॉक्टर से इलाज कराया है, डॉक्टरी रिपोर्ट भी नॉर्मल आ रही है, फिर भी संतान की प्राप्ति नहीं हो रही। इसका क्या कारण हो सकता है? दोस्तों, शादी के बाद में संतान न होने के कई कारण हो सकते हैं, जिनके कारण से संतान प्राप्ति में रुकावट आ रही है। दोस्तों, सबसे पहले तो इस बात का ध्यान रखें, शादी के बाद अगर आपको एक या दो साल हो जाती है, उसके तुरंत बाद ही आपको चिंता अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि आज के समय पर खान पीन के कारण भी संतान प्राप्ति में रुकावट आती है। स्त्री को गर्भ धारण करके उसे सहने की जो शक्ति होती है, आजकल के खान पीन से वो भी खत्म हो रही है, क्योंकि सारा मिलावटी खाना आ रहा है, सब कुछ में मिलावट आ रही है। तो सबसे पहले आप डॉक्टर के पास जाने से पहले ही इस बात का ध्यान रखें, अपने खान पीन में सुधार कर लें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि गलत दवाई लगने से भी संतान को धारण करने की शक्ति खत्म होने लग जाती है। तो दोस्तों, अपने खान पीन में सुधार रखें और अपना जो है सहवास का जो समय होता है, सहवास का समय इस प्रकार से रखें जिनमें वैज्ञानिक तत्वों के हिसाब से भी, जो वैज्ञानिक तरीके हैं उनके हिसाब से भी उनका प्रयोग करें। जो सारी चीजें हम खोल करके नहीं कह सकते, परंतु उसमें सहवास के समय आप दूध का सेवन अवश्य करें। सहवास करने से पहले दूध या कॉफी पीना भी पुरुष के लिए अति हितकारक होता है। दोस्तों, स्त्री को चाहिए जैसे गर्भ धारण करने की शक्ति प्राप्त नहीं हो रही है, गर्भ धारण में रुकावट आ रही है, शादी के बाद में दिक्कतें होने पर गर्म वस्तुओं का त्याग कर दें। गर्म वस्तुओं के सेवन से भी गर्भ धारण में रुकावट आती है। साथ में दूध से बनी हुई चीजें पति पत्नी ज्यादातर खाएं। अगर गाय का दूध मिल जाए तो सबसे ज्यादा अच्छा है।
उसके बाद में भी गर्भ धारण नहीं हो रहा है, डॉक्टरी चेकअप करा लिया है, डॉक्टरी रिपोर्ट भी नॉर्मल है, तो फिर आप किसी योग ज्योतिषी के द्वारा जन्म पत्री का विश्लेषण अवश्य करवाएं, क्योंकि जन्म पत्री में पति पत्नी की जन्म कुंडली में पंचम भाव में या पंचमेश की स्थिति किस ग्रह के साथ है, नीच की है या पापी ग्रह के साथ है या पापी ग्रहों से दृष्ट है, पंचम स्थान पर पापी ग्रहों की दृष्टि तो नहीं है, दशा किसकी चल रही है, इन सब का जो है आप विश्लेषण करवा के फिर उसके उपाय करें। ये सब कुछ करा लिया है फिर भी संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो आप समझ सकते हैं कि आपको कोख बंधन भी हो सकता है। दोस्तों, कोख बंधन भी कई प्रकार का होता है। एक तो होता है जिसमें गर्भ धारण ही नहीं होता, संतान प्राप्ति नहीं होती, और दूसरा होता है गर्भ धारण तो हो जाता है परंतु कुछ दिनों के बाद में गर्भ हानि हो जाती है, और तीसरा होता है कि गर्भ धारण होता है परंतु पुत्र गर्भ को हानि होती है, पुत्री गर्भ को नहीं होती। दोस्तों, ये सभी संकेत हमने अपने चैनल में वीडियो पहले डाल रखी है कि अगर कंधों का भारीपन रहना, अगर आपको बुरे स्वप्न आना, डरावने स्वप्न आना, ये सभी अनेक प्रकार के लक्षण इस प्रकार से होते हैं जो कोख बंधन के संकेत भी देते हैं। दोस्तों, कई बार जरूरी नहीं होता कि किसी के बांधने से ही कोख बनती है। कई बार ऐसा भी होता है कि किसी वस्तु पर पैर पड़ जाना या किसी की छाया पड़ जाना या परिवार के अंदर किसी दोष का होना, पितृदोष होना या उस जमीन में दोष होना, ये भी संतान प्राप्ति में रुकावट डालता है। कई बार स्थान परिवर्तन कर लेते हैं तब भी संतान प्राप्ति के योग बन जाते हैं। दोस्तों, इन सब चीजों का ध्यान रखें और साथ में कोख बंधन के अगर आपके लक्षण मैच करते हैं, जिसकी वीडियो में चैनल में डाल रखी है, तो आप उसके उपाय भी करें। साथ में जड़ी बूटियों का सेवन करें और अपने घर में लड्डू गोपाल जी की पूजा अवश्य करें, तो निश्चित रूप से संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। दोस्तों, कर्म और भाग्य दोनों साथ चलते हैं, दवा दुआ दोनों जरूरी है। इसी तरह से उपाय के साथ साथ आप अपना मेडिकल चेकअप जरूर करवाएं कि उसमें कोई कमी तो नहीं है। उसके बाद में भी नहीं हो रही है तो आप उपायों के द्वारा अवश्य संतान की प्राप्ति करेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सब।